हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Lucent Objective topic wise series में History, और History में हम लोग देखने वाले हैं जैन और बौद्ध धर्म। और आपको पता है कि जैन और बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, अक्सर पूछे जाते हैं। तो मैंने lucent book में जो भी क्वेश्चंस दिए गए थे यहाँ पे मैंने 85 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू लिया। तो इस video को एंड तक देखिए और बताइए कि आप यहाँ पे 85 से कितना स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये कह रहा है कि जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थंकर हुए? जैन धर्म में कुल 24 तीर्थंकर हुए। ठीक है, ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, जिनमें आपको पता है कि सबसे पहला जो कि ऋषभ देव को माना जाता है और सबसे अंतिम महावीर को माना जाता है। ठीक है, चलिए सेकंड क्वेश्चन ये कि त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है, त्रिपिटक जो है वो किस धर्म का ग्रंथ है? त्रिपिटक बौद्धों का एक ग्रंथ माना जाता है। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे और इससे जुड़ी कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पे नोट डाउन किया है और जो कि एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। इसको बौद्ध त्रिपिटक की भाषा के रूप में भी जाना जाता है। पाली ब्राही परिवार की लिपियों में लिखी जाती है। ध्यान रखिएगा जो त्रिपिटक है वो पाली भाषा में लिखा गया, ये क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है। त्रिपिटक के तीन भाग हैं। सुत्त पिटक, जिसको सबसे पहले बात कर लेते हैं वो तीन कौन कौन है, सुत्त पिटक, अभिधम्म पिटक और विनय पिटक। ठीक है, सुत्त पिटक की बात करें तो इसके रचयिता कौन थे? आनंद के द्वारा ही रचयिता था और बुद्ध के उपदेशों और संवादों का संग्रह। और यही डायरेक्ट पूछा जाता है कि बुद्ध के उपदेशों और संवादों का संग्रह किसमें दिया गया, तो सुत्त पिटक में मिलता है। ठीक है, अभिधम्म पिटक की बात करें तो ये तिस्य द्वारा रचित है, जिसमें बुद्ध के आध्यात्मिक और दार्शनिक विचार का उल्लेख किया गया। थर्ड पॉइंट क्या है कि विनय पिटक, जिसमें उपाली के द्वारा ये रचित है और इसमें क्या है कि बौद्ध के बौद्ध संघ के नियम का उल्लेख इसी के अंतर्गत किया गया है। तो ये जो तीन पॉइंट्स मैंने आपको बताया वो ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप वीवीआई मान करके स्क्रीनशॉट चाहो तो ले सकते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि बुद्ध ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर महापरिनिर्वाण यानी कि मृत्यु प्राप्त किया था? कभी कभी डायरेक्ट भी पूछा जाता है कि महापरिनिर्वाण का अर्थ क्या होता है, तो यानी कि उन मृत्यु से संबंधित है, देहांत से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। तो इनका जो देहांत हुआ था हम कह सकते हैं कि कुशीनारा या फिर कुशीनगर देवरिया उत्तर प्रदेश में हुआ था। ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। जैसे बात की जा रही है बुद्ध से संबंधित, तो बुद्ध का जन्म कब हुआ था? बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरासी, सॉरी पाँच सौ तिरासी नहीं, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, ठीक है, पाँच सौ तिरसठ बीसी, और इनकी मृत्यु हुई थी चार सौ तिरासी बीसी में। क्लियर। और इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? तो कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पे हुआ था और मृत्यु आपने यहाँ पे देख लिया कुशीनगर में। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है कि किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई है धर्मपाल के द्वारा। ठीक है, पाल वंश के शासक थे धर्मपाल के द्वारा। नेक्स्ट है कि किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया गया था?
तृतीय बौद्ध संगीति को संरक्षण प्रदान किया गया था, तो हम यहाँ पे सही आंसर किसे टिक करेंगे? ऑप्शन बी को, अशोक के समय में, और ये पाटलिपुत्र में हुआ था, आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? किस शासक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है अशोक, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की सांची क्यों विख्यात है? सांची क्यों विख्यात है? तो राइट आंसर यहाँ पे होता है कि सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप के लिए ये काफ़ी विख्यात है, ठीक है, मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन की किस भाषा का ज़्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया? बौद्धवाद के प्रचार के लिए किस भाषा का प्रयोग किया गया? तो हम यहाँ पे सही आंसर टिक करेंगे पाली भाषा को, ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, क्वेश्चंस अच्छे लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी अच्छा लगता है अगर आप लोग में सपोर्ट करते हैं। तो वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल भी ना जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? महावीर की मृत्यु अगर हम बात करें तो यहाँ पे सही आंसर हो जाता है ऑप्शन डी पावापुरी, ठीक है, पावापुरी ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र सर्वाधिक प्रसिद्ध और प्रायः चित्रित चित्रकारी है जो कहाँ है? तो ये अजंता में है, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की मठ और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? मठ और स्तूप जो है वो किस धर्म से संबंधित है? तो ये बौद्ध धर्म से संबंधित है, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है कि बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? तो अगर हम इनमें से देखें तो कौन दोनों के सम, समकालीन थे, यानी बौद्ध धर्म और जैन धर्म के समकालीन थे? गौतम बुद्ध और आ, कह सकते हैं महावीर के समकालीन थे बिंबिसार, ऑप्शन ए सही होगा। और इससे पहले मैंने हम लोग आपको ये क्वेश्चंस बताया भी था जब मैंने प्रैक्टिस सेट आपको कराया था, ठीक है, प्रैक्टिस सेट जो हमारा चल रहा है रेगुलर शाम को आठ बजे, तो उसमें मैंने आपको ये क्वेश्चंस कराया भी था। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो ध्यान दीजिएगा, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ, उत्तर प्रदेश के सारनाथ में दिया था और सबसे ज़्यादा जो उपदेश दिए गए थे वो श्रावस्ती में दिया गया था, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली प्रथम महिला कौन थी? बौद्ध धर्म को ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो राइट आंसर हो जाता है option C Mahaprajapati Gautami, option C को टिक करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन की जातक किसका ग्रंथ है? जातक जो है वो किसका ग्रंथ है? तो जातक बौद्धों का ग्रंथ है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन कहलाता है। सारनाथ में जो इन्होंने प्रथम उपदेश दिया था, प्रथम प्रवचन दिया था, क्या कहलाता है?
इसको हम लोग धर्मचक्र प्रवर्तन कहते हैं, धर्मचक्र प्रवर्तन। और इन सभी के बारे में जान लीजिए, जैसे कि महाभिनिष्क्रमण की बात करें तो गृह त्याग को कहते हैं, महापरिनिर्वाण मृत्यु ऑलरेडी हम लोगों ने देखा था, और महामस्तकाभिषेक की बात करें तो ये बाहुबली के लिए जो राज्याभिषेक है, इसके बारे में आगे हम बात करेंगे। अगला प्रश्न है कि बौद्ध धर्म ने समाज के निम्न वर्गों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाता है महिला और शूद्र, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या है? बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक क्या है? तो ध्यान दीजिएगा, बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक हम कह सकते हैं, यहाँ पे सही आंसर हमारा हो जाता है घोड़ा, ऑप्शन ए सही होगा। चलिए इसके बारे में कुछ डिटेल्स में बात कर लेते हैं। जैसे इनका जो चिन्ह था वो क्या था? जन्म के लिए क्या था? कमल एवं शाण, गृह त्याग के लिए घोड़ा, निर्वाण के लिए पद चिन्ह, मृत्यु के लिए स्तूप और ज्ञान के लिए कह सकते हैं पीपल या फिर बोधि वृक्ष। ठीक है, तो इन सभी को भी आप याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट वन बनता है कि गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ का निर्माण या फिर स्थापना कहाँ की गई थी? भिक्षुणी संघ का स्थापना कहाँ पे की गई थी गौतम बुद्ध के द्वारा? वैशाली में, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, वैशाली में। नेक्स्ट वन है कि सर्वप्रथम शून्यवाद यानी कि शून्यता का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाला बौद्ध दार्शनिक कौन था? बौद्ध दार्शनिक का नाम बताइए कि कौन था? वो था नागार्जुन। ठीक है, नागार्जुन एक बौद्ध दार्शनिक था, याद रखिएगा। महावीर का नाम बताइए, महावीर का मूल नाम क्या था? महावीर का मूल नाम या फिर बचपन का नाम कह सकते हैं वर्धमान, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, वर्धमान। अगला क्वेश्चन की किसे एशिया की रोशनी, द लाइट्स ऑफ एशिया कहा जाता है? द लाइट ऑफ एशिया के नाम से, एशिया की रोशनी के नाम से किसे जाना जाता है? गौतम बुद्ध को, बी सही होगा। नेक्स्ट वन है कि जैन परंपरा के अनुसार महावीर कौन से तीर्थकर थे? जैन परंपरा के अनुसार महावीर कौन से तीर्थकर थे? तो हम लोगों ने सबसे पहले वाले क्वेश्चंस में ही देखा था कि टोटल 24 तीर्थकर थे और सबसे अंतिम जो थे वो 24वें यही थे महावीर, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन की जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है, जैन धर्म का आधारभूत बिंदु क्या है? तो सही आंसर यहाँ पे हो जाता है अहिंसा, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, अहिंसा। जियो और जीने दो कहा किसने कहा? जियो और जीने दो किसने कहा था? तो महावीर स्वामी ने ये बात कही थी, जियो और जीने दो। अगला क्वेश्चन की तीर्थकरों के क्रम में अंतिम कौन थे? तो यही क्वेश्चन रिपीट हो गया फिर से कि तीर्थकरों, तीर्थकरों के क्रम में टोटल 24 तीर्थकर थे, उनमें से सबसे अंतिम महावीर थे, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला पॉइंट्स की जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? और ये जो क्वेश्चन है ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप रट कर याद रखो या फिर किसी तरह से याद रखो, लेकिन याद रखना है। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए कह सकते हैं कैवल्य शब्द का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा।
अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति या फिर सभा किस नगर में आयोजित की गई थी? चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन जो हुआ था कनिष्क के समय में कुंडलवन कश्मीर में किया गया था। ऑप्शन यहाँ पे सी बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन की तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित की गई थी? बौद्ध संगीति को आप अच्छे से याद रखिएगा, उस किसके शासनकाल में हुआ, किसकी अध्यक्षता में हुआ और कहाँ कहाँ हुआ, ये सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखिए अगर तृतीय बौद्ध संगीति की बात करें तो ये पाटलिपुत्र में और अशोक के समय में हुआ था, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन की निम्नलिखित में से कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है? बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा अहिंसा। ऑप्शन ए को टिक करेंगे, अहिंसा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगीति या फिर सभा आयोजित की गई थी? प्रथम की बात की जा रही है, ध्यान दीजिएगा, प्रथम बौद्ध संगीति राजगीर कह सकते हैं, ऑप्शन यहाँ पे सी को टिक करेंगे, राजगृह में। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बुद्ध के जीवन के चार महत्वपूर्ण घटनाओं को उनके संबंध चार स्थानों के नीचे दिए गए, उनका सुमेल करना है, ठीक है। चलिए, यानी कि बुद्ध के जीवन से संबंधित है तो हम एक एक करके यहाँ पे मैच करके देखते हैं। जन्म कहाँ पे हुआ था? तो आपको पता है कि जन्म मैंने आपको बताया था कि कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर, तो यानी ए का तीन के साथ, ए का तीन के साथ सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन मिल रहा है, लेकिन एक और ऑप्शन भी हो भी सकता है। चलो आगे देख लेते हैं। ज्ञान प्राप्ति उनकी बिहार के गया में हुआ था, बोध गया कह सकते हैं, यानी कि बी का दो के साथ, तो बी का दो के साथ भी यहाँ पे मिल रहा है। प्रथम प्रवचन उन्होंने कहाँ पे दिया था? सारनाथ में दिया था, सी का फर्स्ट के साथ, तो सी का फर्स्ट के साथ भी मिल रहा है। और निधन वहाँ पे हुआ था कुशीनगर, यानी कि डी का फोर। तो ये देखिए हमारा काफ़ी अच्छे तरीके से मिल जा रहा है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्णकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? सबसे सॉरी पूर्वकालिक है, सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है। सबसे पूर्वकालिक जैन ग्रंथ है चौदह पूर्व, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, चौदह पूर्व। अगला क्वेश्चन की आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट होता रहता है। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो मैखलीपुत्र गोसाल कहा जाता है, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, ऑप्शन डी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान सर्वाधिक था? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? गुप्त। ध्यान दीजिएगा गुप्त। चलिए इसके बारे में आपको अच्छे तरीके से समझाता हूँ। गुप्त यहाँ पे सही आंसर होगा। देखिए भारत में भागवत धर्म यानी कि वैष्णव धर्म का वैष्णव धर्म का चरमोत्कर्ष चौथी पांचवी शताब्दी में गुप्तों के शासनकाल में हुआ। वैष्णव धर्म को गुप्त शासकों ने राजधर्म बनाया तथा देवगढ़ यानी कि झांसी, भीतरगांव, कानपुर, तिगवा या फिर जबलपुर मध्य प्रदेश कह सकते हैं में प्रसिद्ध विष्णु मंदिर का निर्माण किया गया। साथ ही हम यहाँ पर पढ़ सकते हैं कि गुप्त राजाओं ने परम भागवत की उपाधि भी धारण की थी, ठीक है।
तथा अपने सिक्के में विष्णु के वाहन गरुड़ की आकृति भी खुदवाई थी। तो इन सभी को देखते हुए आपको क्या लग रहा होगा कि डेफिनेटली ये बिल्कुल सही बात कही जा रही है कि वैष्णव धर्म का जो, या फिर कह सकते हैं कि भागवत धर्म का जो विकास हुआ वो सर्वाधिक गुप्त शासकों के द्वारा हुआ, गुप्त वंश में हुआ। ठीक है, गरुड़ जो था गुप्त वंश का राज्य चिन्ह था। गुप्त वंश में ही वैष्णव धर्म का प्रचार प्रसार भारत के बाहर चीन, पूर्वी एशिया, दक्षिण चीन, कंबोडिया, मलाया एवं इंडोनेशिया तक हुआ। तो इन सभी चीज़ों से हो गया होगा क्लियर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? तो यहाँ पे राइट आंसर हमारा हो जाता है ऑप्शन ए, यानी कि जमाली। ठीक है, जमाली को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की त्रि त्रिरत्न सिद्धांत, जैसे कह सकते हैं सम्यक धारण, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान, किस धर्म की महिमा है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जैन धर्म की। ठीक है, जैन धर्म, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कथन ए, कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी थी। ठीक है, कारण इसका दिया गया महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनगर में हुआ था। देखिए पहला पॉइंट्स भी बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं कि कुशीनगर जो कि मल्लगढ़ राज्य की राजधानी थी, सही है। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण भी कुशीनगर में हुआ था, ये पॉइंट भी सही है। लेकिन कथन का कारण यहाँ पे जो आर हम देख रहे हैं, कथन दिया गया और ये कारण दिया गया, तो ये इसका सही स्पष्टीकरण नहीं है। तो हम कह सकते हैं कि ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर ए का सही व्याख्या नहीं है। अब इसके बारे में कोई यहाँ पे थोड़ी उल्लेख किया जा रहा है कि राजधानी है तो राजधानी से संबंधित बात तो नहीं की जा रही है, इसलिए यहाँ पे सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन बी को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? तो समेत शिखर, यहाँ पे ऑप्शन सी को टिक करेंगे, समेत शिखर। नेक्स्ट वन है कि हेलियोडोरस का वे, वेसनगर अभिलेख संदर्भित है। हेलियोडोरस का वेसनगर, मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि हेलियोडोरस का वेसनगर जो है वो मध्य प्रदेश में पड़ता है। ठीक है, मध्य प्रदेश में। और ये किस, ये जो अभिलेख संदर्भित करता है केवल केवल वासुदेव से, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित चार स्थानों में से हुई बौद्ध संगीतियों का सही कालक्रम नीचे दिए गए। तो कुट से हमें ज्ञात करना है कि कौन सा पहले हुआ था बौद्ध संगीति जो है, उसी के बारे में हमें बात करना है। तो सबसे पहले राजगृह, ठीक है, जैसे हम कह सकते हैं एक इसका छोटा सा एक ट्रिक होता है रवे पाक, ठीक है, रवे पाक, ये छोटा सा तरीका से हम याद रख सकते हैं। र का मतलब राजगृह, वे का मतलब वैशाली और पा का मतलब पाटलिपुत्र और क का मतलब कुंडलवन। इस तरह से रवे पाक से याद रख सकते हैं, यानी दो एक चार तीन। तो बताइए कि दो एक चार तीन कहाँ पे मिल रहा है? ऑप्शन डी में मिल रहा है। क्लियर है, ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाता है।
अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसे नामित किया था? ये क्वेश्चंस भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा कि बुद्ध के मृत्यु के बाद गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसे नामित किया था? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है ऑप्शन डी, किसी को भी नहीं। चलिए इसके बारे में हम डिटेल में यहाँ पे पढ़ लेते हैं एक्चुअली में है क्या। देखिए यहाँ पे हम पढ़ सकते हैं कि सारनाथ में ही गौतम बुद्ध ने पांच सन्यासियों के साथ संघ की स्थापना की। इनके नज़दीकी नज़दीकी शिष्यों में आनंद, उपाली, सारिपुत्र और मैद मैदलायन कह सकते हैं आदि थे, जिनमें सर्वाधिक नज़दीक जो थे वो आनंद थे। क्लियर, आनंद हम लोगों ने ऊपर में देखा हुआ था, जो कि त्रिपिटक से संबंधित इनकी एक रचना भी थी। तो यहाँ पे आप समझिए और भी बातें क्या है कि गौतम बुद्ध ने अपने प्रिय शिष्य आनंद के अनुरोध पर संघ में महिलाओं को प्रवेश दिया। संघ में प्रवेश पाने वाली प्रथम जो महिला थी इनकी सौतेली माँ प्रजापति गौतमी। ऊपर हम लोगों ने देखा था महाप्रजापति गौतमी हो। क्लियर। अगला पॉइंट देखिए क्या है कि गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसी को भी नामित नहीं किया था। और ज्ञातव्य है कि प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व राजगिरी में अजातशत्रु के शासनकाल में हुई, जिसकी अध्यक्षता जो किया गया था महाकश्यप के द्वारा किया गया था। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्लियरली पढ़ लिया कि किसी को भी नामित नहीं किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्यादवाद सिद्धांत है, स्यादवाद सिद्धांत किस धर्म से धर्म से संबंधित है? तो ये जैन धर्म से संबंधित है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। स्यादवाद जैन धर्म से संबंधित है। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? तो ये क्वेश्चन तो मुझे बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर चुका था। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में और मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी, ऑप्शन यहाँ पे ए बिल्कुल सही होगा। अगला पॉइंट कह रहा है कि भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? तो ऊपर में हम लोगों ने देखा था सांची किस लिए प्रसिद्ध था, सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप के लिए ही, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया? देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया, बताइए। छांदोग्य उपनिषद यहाँ पे सही होगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। ठीक है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाता है ऑप्शन ए को टिक करेंगे, स्थूलभद्र। ठीक है, स्थूलभद्र ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहाँ हुआ था? प्रथम जैन महासभा का आयोजन बताना है कि कहाँ पर हुआ था। तो ध्यान दीजिएगा, मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा कि प्रथम जैन महासभा पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी, जबकि द्वितीय जैन महासभा का आयोजन बल्लभी में हुआ था। अब नीचे कमेंट करिए तो थोड़ा सा कि देखते हैं कितने लोगों को याद है कि बल्लभी जो है वो कहाँ पे पड़ता है, किस स्टेट में पड़ता था बल्लभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की जैन साहित्य का संकलन किस भाषा व लिपि में है? जैन साहित्य का संकलन किस भाषा व लिपि में है, बताइए।
तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, प्राकृत यानी कि भाषा प्राकृत हो गई और लिपि जो थी अर्धमागधी, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों के समकालीन नहीं था? अन्य तीन के समकालीन नहीं था। तो यहाँ पे सही आंसर हमारा क्या होगा? देखिए गौतम बुद्ध के समकालीन जो थे वो कह सकते हैं कि बिंबिसार भी थे और प्रसेनजीत भी था, लेकिन यहाँ पे मिलिंद नहीं था, इसलिए ऑप्शन सी को टिक करेंगे। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट सेकंड थर्ड पॉइंट को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन सही है। चलिए पहला पॉइंट देखते हैं क्या कह रहा है कि वर्धमान महावीर की माता यानी वर्धमान जो थे महावीर की माता लिच्छवी लिच्छवी के नरेश चेटक की पुत्री थी। क्या ये सही है? बिल्कुल नहीं, ये गलत है, क्योंकि पुत्री नहीं, लिच्छवी के नरेश चेटक की वो बहन थी। ठीक है, बहन थी, यहाँ पे पहला पॉइंट गलत हो जाता है। गौतम बुद्ध की माता कोलीय राजवंश की राजकुमारी थी, ये सही है। और तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ बनारस के थे, ये पॉइंट भी सही है। तेईसवें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं दो और तीन सही है, इसलिए ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, दो और तीन। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहे हैं। प्राचीन भारत के बौद्ध मठों में पवन नामक समारोह आयोजित किया जाता था, जो था, बताइए कि पवन नामक जो समारोह आयोजन किया जाता था प्राचीन भारत के बौद्ध मठों में, ये क्या हुआ करता था? तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों से संबंधित हुआ करता था पवन नामक समारोह। ठीक है, अगला पॉइंट नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कश्मीर में कनिष्क के शासन में जो बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो आपको पता है कि कनिष्क के समय में कश्मीर में चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था, तो चौथी बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि वसुमित्र। ठीक है, वसुमित्र सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अष्टांगिकी मार्ग की संकल्पना किसका अंग है? अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना जो वो किसका अंग है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाता है धर्मचक्र प्रवर्तन सूत्र के विषय वस्तु का, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। ठीक है, डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, मिलिंद पन्हो यानी मिलिंद के प्रश्न राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाता है नागसेन, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। और ये क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों ही विश्वास करते हैं कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों ही विश्वास करते हैं कि कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही हैं। ऑप्शन ए को टिक करेंगे। इससे जुड़ी कुछ पॉइंट्स यहाँ पे हम पढ़ सकते हैं, जैसे कि जैन धर्म और बौद्ध धर्म दोनों ही कर्म तथा पुनर्जन्म में विश्वास करते हैं।
इसके अलावा बौद्ध धर्म मध्यम मार्ग का उपदेश देता है तो जैन धर्म मोक्ष के लिए घोर तपस्या तथा शरीर त्याग का आदेश देता है। तो इन दोनों में थोड़ा सा अंतर है, आप इसको, इसको समझिएगा, लेकिन यहाँ पे ये पॉइंट सही था, ठीक है। बौद्ध धर्म आत्मा के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता है, वहीं महावीर जो थे आत्मा के विश्वास करते थे, आत्मा में विश्वास करते थे। कर्मवाद तथा मोक्षवाद, सॉरी, कर्मवाद तथा मोक्ष संबंधी दोनों धर्मों के विचार भिन्न भिन्न हैं। जैन धर्म कर्म को एक भौतिक तत्व के रूप में मानता है, जबकि बौद्ध मत के अनुसार निर्वाण इस जीवन में भी प्राप्त हो सकता है। तो ये इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंसेस था, आप इनको भी याद रखिएगा। चलिए फिलहाल हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जैन धर्म श्वेतांबर तथा दिगंबर संप्रदायों में कब विभाजन हुआ? जैन धर्म जो है वो दो भागों में विभाजित हुआ था, एक श्वेतांबर और एक दिगंबर संप्रदायों में। तो ये बताना कि कब विभाजित हुआ था, तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के समय में हुआ था। ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। हम यहाँ पे क्लियरली पढ़ सकते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के दौरान जैन परंपरा बताती है कि आचार्य भद्रबाहु के 12 साल लंबे अकाल की भविष्यवाणी की और अपने शिष्यों के साथ कर्नाटक चले गए, ठीक है। जबकि स्थूलभद्र जो आचार्य भद्रबाहु के शिष्य थे मगध में ही रहे। इसके बाद जब आचार्य भद्रबाहु के अनुयायी लौटे तो उन्होंने पाया कि जो लोग मगध में थे उन्होंने सफ़ेद कपड़े पहनना शुरू कर दिया था, जो दूसरों के लिए अस्वीकार्य था। जो नग्न रहते थे, ठीक है, जो नग्न रहते थे जैन अनुयायियों के अनुसार इसी कारण जैन धर्म के जैन धर्म में दिगंबर और श्वेतांबर मत का प्रारंभ हुआ, ठीक है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य के समय में ये विभाजन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि अणुव्रत शब्द किस धर्म से जुड़ा हुआ है? अणुव्रत शब्द जो है वो किस धर्म से जुड़ा हुआ है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा जैन धर्म से जुड़ा हुआ है, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जैन ग्रंथ कल्पसूत्र के रचयिता कौन है? जैन ग्रंथ कल्पसूत्र के रचयिता कौन थे? तो राइट आंसर हो जाता है भद्रबाहु, ठीक है, कल्पसूत्र के रचयिता भद्रबाहु। अगला क्वेश्चन की परिशिष्ट पर्व जो कि जैन धर्म से संबंधित रचना है के रचयिता कौन है? यानी परिशिष्ट पर्व के रचयिता कौन है? तो आचार्य हेमचंद्र, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, आचार्य हेमचंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन की किस जैन रचना में 16 जनपदों का, ठीक है, 16 महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? तो ये हम लोगों ने ये क्वेश्चंस को थर्ड टाइम यहाँ पे देख रहा है, तो मुझे उम्मीद है कि अब तक आपको याद हो गई होगी। जिन लोगों को नहीं याद है वो लोग तो याद कर ही चुके होंगे। तो 16 महाजनपदों का उल्लेख जो मिलता है भगवती सूत्र में मिलता है, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पांचवें महाव्रत के रूप में क्या जोड़ा?
तो इनमें इन्होंने जोड़ा था ब्रह्मचार, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। देखिए आप यहाँ पे क्लियरली पढ़ सकते हैं कि भगवान पार्श्वनाथ के समय चार महाव्रत जैसे अहिंसा, सत्य, औचौर्य और अपरिग्रह स्वरूप चतुर्याम धर्म था। ब्रह्मचार को अपरिग्रह व्रत के अंतर्गत लिया जाता था। बाकी चीज़ों को आप पढ़ के समझ लीजिएगा कि महावीर ने, महावीर के समय में जो कि अनु कह सकते हैं कि भगवान महावीर के समय के अनुसार ब्रह्मचार को अधिक महत्व देने के लिए उसे अलग महाव्रत के रूप में प्रतिपादित किया गया और उसे जोड़ दिया गया, यानी कि पांचवें के रूप में इन्होंने जोड़ा था ब्रह्मचार्य को। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जैन शिल्पकला के उदाहरण है। जैन शिल्पकला के उदाहरण बताइए कि कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सही आंसर हमारा क्या होगा कि उड़ीसा का बाघ गुफा, खंडगिरी या फिर हाथी गुम्फा गुफा, हाथी गुम्फा मंदिर जो है वो सभी जैन शिल्पकला, शिल्पकला के उदाहरण है। माउंट आबू राजस्थान का जो दिलवाड़ा मंदिर है वे बिल्कुल सही है, ये भी जैन धर्म के, जैन धर्म से संबंधित है। रणकपुर जो कि जोधपुर के निकट है, चौमुख मंदिर, ये भी बिल्कुल सही है। और श्रवण बेलगोला कर्नाटक के गुमतेश्वर या फिर बाहुबली की प्रतिमा, ये सभी के सभी बिल्कुल सही है कि जैन शिल्पकला के उदाहरण है। ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सुमेलित नहीं है, बताइए कि कौन सुमेलित नहीं है। आनंद व उपाली बौद्ध के शिष्य थे, बिल्कुल सही। आम्रपाली बुद्ध की शिष्या थी, बिल्कुल सही। सुजाता कठिन तपस्या के उपरांत बुद्ध को भोजन कराने वाली कन्या थी। और राहुल की बात करें तो बुद्ध का चचेरा भाई, ये पॉइंट गलत है क्योंकि राहुल बुद्ध के पुत्र थे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि महात्मा बुद्ध किस क्षत्रिय कुल के थे? महात्मा बुद्ध किस क्षत्रिय कुल के थे? तो यहाँ पे सही आंसर होता शाक्य कुल के थे, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ठीक है। जबकि अगर हम बात करें कि जो महावीर थे वो किस क्षत्रिय कुल के थे, तो जांत्रिक, ये भी आप याद रखिएगा जांत्रिक। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाता है ऑप्शन ए को टिक करेंगे, शाक्य। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करना है, तो बताइए कि कौन किसके साथ सही तरीके से मैच होगा। महाभिनिष्क्रमण मैंने आपको क्या बताया था, तो ये था गृह त्याग की घटना। संबोधि अगर बात करें तो ज्ञान प्राप्ति का घटना की कह सकते हैं। धर्मचक्र परिवर्तन सारनाथ में प्रथम उपदेश जो दिया गया था वो था, और महापरिनिर्वाण मृत्यु की घटना, यानी एक दो तीन चार काफ़ी तरीके से मैच कर रहा है, इसलिए ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ठीक है, क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिए, बुद्ध चरित्र जिसे बौद्धों का रामायण कहा जाता है के रचनाकार कौन थे? बुद्ध चरित्र के रचनाकार कौन थे? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाता है ऑप्शन ए अश्वघोष, ठीक है, बुद्ध चरित्र की रचना अश्वघोष। नेक्स्ट क्वेश्चन की महाविभास शास्त्र के रचयिता है, महाविभास शास्त्र के रचयिता कौन है? तो वसुमित्र को टिक करेंगे, ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, बौद्ध धर्म में भावी बोधिसत्व या फिर भविष्य के बोधिसत्व किसे माना जाता है?
तो ये माना था मैत्रेय, ऑप्शन डी को टिक करेंगे मैत्रेय। नेक्स्ट वन देखिए किस क्या कह रहा है कि किसके समय में बौद्ध धर्म स्पष्टतः दो स्वतंत्र संप्रदायों हीनयान एवं महायान में विभाजित हुआ था। जो चौथी बौद्ध संगीति हुई थी, ठीक है, चौथी बौद्ध संगीति के समय में हुआ था, कनिष्क के समय में, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन है कि योगाचार या फिर कह सकते हैं विज्ञानवाद के प्रतिपादक कौन थे? योगाचार या फिर विज्ञानवाद के प्रतिपादक कौन थे? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? मैत्रेयनाथ, ठीक है, मैत्रेयनाथ, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि भारत से दक्षिण की ओर के देशों में बौद्ध धर्म का कौन सा संप्रदाय प्रचलित हुआ? भारत से दक्षिण की ओर के देशों में बौद्ध धर्म का कौन सा संप्रदाय प्रचलित हुआ था? तो right answer will be option यहाँ पे क्या होगा, किसे टिक करेंगे? ऑप्शन ए को टिक करेंगे, हीनयान, ठीक है, हीनयान यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। जबकि उत्तर के देशों में हम कह सकते हैं कि महायान प्रचलित था। फिलहाल सही आंसर ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन क्या है कि बौद्ध धर्म का मूलाधार है, बताइए कि बौद्ध धर्म का मूलाधार है, तो यहाँ पे चार आर्य सत्य, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? तो ध्यान दीजिएगा, बौद्ध धर्म में त्रिरत्न जो होता है वो कह सकते हैं कि बुद्ध, धम्म और संघ, ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनेक अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किस क्रोड या फिर केंद्रीय सिद्धांत एवं दर्शन है? अनेकांतवाद, अनेकांतवाद जैन मत से संबंधित होगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। अगला पॉइंट कह रहा है कि महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित और किसके लिए की जाती है? तो मैंने आपको ऊपर में बताया था कि आगे हम बात करेंगे। तो देखिए महामस्तकाभिषेक जो है वो बाहुबली के लिए की जाती है, ठीक है, बाहुबली ऑप्शन ए को टिक करेंगे। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि वह आगतम बौद्ध साहित्य जो बुद्ध के विभिन्न जन्मों की कथाओं के विषय में है, क्या है? तो बुद्ध के विभिन्न जन्मों की कथाओं का विषय संबंधित जातक कथा, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। और one of the most important questions की अशोकाराम विहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित था? अशोकाराम विहार, ध्यान दीजिएगा, अशोकाराम विहार जो है वो पाटलिपुत्र में अवस्थित था, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन है कि स्वामी महावीर के भिक्षुणी संघ की प्रधान कौन थी? स्वामी महावीर के भिक्षुणी संघ की प्रधान कौन थी? तो अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अब किस लिए वेट कर रहे हैं फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए। यहाँ पे सही आंसर होगा चंद्रना, ठीक है, चंद्रना ऑप्शन ए को टिक करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है। तो ऊपर में हम लोगों ने देखा था कि बौद्ध धर्म में त्रिरत्न में शामिल कौन कौन सी चीज़ें थी, बुद्ध धर्म और संघ, यानी कि मध्यम मार्ग नहीं था, इसलिए ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे 85 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू मैंने कवर कराया और मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। क्यूज का क्वेश्चन आपके लिए ये है, नीचे कमेंट करके बताइए कि जैनियों के पहले तीर्थंकर कौन थे, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.